माइक्रोवेव हैं, जितने भी एयर फ्रायर हैं, ये सब चीज़ें हमारे लिए नुकसानदेह है, जहर हैं।
से माइक्रोवेव में
और कैंसर का सबसे बड़ा कारण है माइक्रोवेव का ओवर यूज़ करना, एयर फ्रायर का यूज़ करना। चीनी जो है वो कोकेन के बाद सेकंड मोस्ट एडिक्टिव चीज़ है। जितनी मोटी कमर उतनी छोटी उम्र। The longer the belt the shorter the life. ये दो चीज़ें नमक के लिए कर लो। बीपी की गोली तीन महीने के अंदर अगर साथ में कुछ चीज़ें फॉलो कर ली तो 80 परसेंट छूट जाएगी। वर्ल्ड वॉर टू में जब खून की कमी हो गई थी तो इसका कॉम्पोजिशन और खून का कॉम्पोजिशन काफ़ी हद तक सिमिलर है, तो इसको डायरेक्ट भी चढ़ाया गया था। इतनी अच्छी चीज़ है नारियल। शीलाजीत का प्रयोग कर सकते हैं जिनको भी स्पर्म काउंट को इंक्रीज करना है, शीलाजीत बहुत अच्छी औषधि है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ Inner Wellness Tribe का अगला episode. आज हमारे बीच बेहद स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, Ayurvedic doctor and entrepreneur. Please welcome Puneet Dhawan ji.
Thank you ji, thank you so much.
Puneet ji, Ayurveda में आपका इंटरेस्ट किस चीज़ से ट्रिगर हुआ? कब आपने डिसाइड किया कि इसी फील्ड में मुझे आगे बढ़ना है?
देखिए, मैं एक आयुर्वेदिक फैमिली से बिलोंग करता हूँ and I am the fifth generation in Ayurveda. तो मैंने वो Ayurveda के द्वारा जब जब जो दवाइयाँ बनती थी, जब हम खुद बनाते थे उसको अपने हाथों से, उस दवाई के रिज़ल्ट देखे कि कितने अच्छे रिज़ल्ट आते थे, पेशेंट्स कितने अच्छे जल्दी ठीक होते थे। वो देखने के बाद मैंने सोचा कि एक प्रॉब्लम और थी Ayurveda में कि ये सर्वव्यापी नहीं था, ये हर जगह प्रेजेंट नहीं था, ये लिमिटेड लोगों तक ही जा पाता था और लिमिटेड ही प्रेजेंस थी इसकी, बट रिजल्ट्स बहुत अच्छे थे, but due to some or other reason ये सभी जगह प्रेजेंट नहीं था। तो मुझे लगा कि बहुत बड़ा एक इसके अंदर ये है कि हम पेशेंट्स को किस तरीके से और ठीक कर पाए, पेशेंट्स के और किस तरीके से उनको सेवा कर पाए, उनको केमिकल वाली दवाइयों पे निर्भरता उनकी कम हो पाए। तो इसीलिए मैंने जब उस Ayurveda के इतने अच्छे रिजल्ट देखे, और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम सॉल्विंग है, जो लोगों को बीमारी है उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, तो इससे मुझे लगता है इससे बढ़िया कोई प्रॉब्लम सॉल्व हो नहीं सकती। तो इसीलिए मैंने Ayurveda का रास्ता चुना।
राइट। केमिकल दवाइयों में आपने कहा कि उससे लोग बच सकें, तो एक आयुर्वेदिक दवाई और केमिकल दवाई दोनों में बेसिक डिफरेंस किस चीज़ का रहता है?
तो केमिकल वाली जो दवाई होती है वो एक एक पैथी है, एलोपैथिक उसके द्वारा है, और आयुर्वेदिक दवाई जो है वो आयुर्वेदिक पैथी द्वारा है। अब जो अगर हम बात करें तो केमिकल वाली दवाइयों का इजाद लगभग दो ढाई सौ साल पहले हुआ है, और आयुर्वेदिक दवाइयाँ जो हैं वो लगभग पाँच हज़ार साल पहले कुछ ग्रंथों के अनुसार। और अगर हम बात करें संजीवनी बूटी की तो वो साढ़े आठ लाख साल पहले जब लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए थे तब हनुमान जी संजीवनी बूटी लाए थे उनके लिए।
साढ़े आठ लाख साल पुरानी बात है, जब संजीवनी बूटी का वर्णन आता है। तो एक जो आयुर्वेदिक दवाई है वो time tested medicine time tested medicine है। यहाँ पे अगर मेडिसिन जो होती है इसके अंदर साइड इफ़ेक्ट्स नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, इसमें साइड बेनिफिट्स नाम की चीज़ ज़रूर होती है।
अच्छा।
अगर आप एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए आप ट्रीटमेंट ले रहे हो तो हो सकता है आपकी दूसरी चीज़ जो अगर आपको थोड़ी कम भी होगी, सेकेंडरी प्रॉब्लम भी आपकी रिजॉल्व हो जाए। तो एक एक हर्ब के मल्टीपल बेनिफिट्स होते हैं और साइड बेनिफिट ज़रूर मिलता है इसका अगर आप प्रॉपर डोजेज में लेते हो। बहुत लोग मेरे से पूछते हैं कि आयुर्वेदिक दवाई के तो साइड इफ़ेक्ट तो किसी भी चीज़ के हो सकते हैं, लेकिन अगर आप डॉक्टर की देख रेख में लेते हो तो आपको वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। आप एलोपैथी में एक दवाई का नाम कोई भी उठा लो, चाहे बेसिक आप पैरासीटामोल उठा लो या कोई भी एक्स वाई जेड कुछ भी दवाई का नाम उठा लो और उसे गूगल पे डाल लो, लिस्ट आ जाएगी उसमें दुनिया भर के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है।
वो तो अगर पढ़ लो तो <laughs> डर जाए व्यक्ति।
बिल्कुल डर जाएगा, इतने सारे साइड इफ़ेक्ट हैं एक एक दवाई के, लेकिन फिर भी हम जो है ना वो केमिकल वाली दवाइयों पर निर्भर होते चले जा रहे हैं। आज हमारे पास भी पेशेंट कब आता है Ayurveda में, जब उसे केमिकल वाली दवाइयों से रिलीफ नहीं मिल रहा होता। प्राइमरीली वो पहले जाता है एलोपैथी में, जब उसे रिलीफ नहीं मिलता तब वो कहता है कि मैं आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करा के देखता हूँ, या डॉक्टर उसे मना कर देता है अब कुछ नहीं हो सकता, तब वो Ayurveda की शरण में आता है। उस समय से पहले अगर पेशेंट आ जाए तो उसको बहुत अच्छे रिजल्ट्स और चेंजेस नज़र आ जाएंगे। अगर चाइना में जाते हैं ना, तो चाइना में जो होता है, चाइनीज़ आदमी जो होता है वो पहले जाता है चाइनीज़ मेडिसिन लेता है, और जब उसे रिजल्ट नहीं मिलता तब वो केमिकल वाली दवाई की तरफ जाता है।
अच्छा।
हमारे यहाँ पे उल्टा होता है, हम पहले केमिकल वाली दवाई की तरफ जाते हैं और जब रिजल्ट नहीं मिलता तब हम Ayurveda की शरण में आते हैं। तो ये सोचने समझने वाली ज़रूरत है कि बिना बिना साइड इफेक्ट वाली दवाई अगर पॉसिबल है तो क्यों ना ली जाए।
सो, एक इसमें एक क्वेश्चन आता है जो कई इंटेलेक्चुअल्स ये सवाल ज़रूर सामने रखते हैं, और रिसेंटली भी शायद थिंक वेस्ट वर्ल्ड में ज़्यादा ये रहता है कि Ayurveda जो है वो एविडेंस बेस्ड नहीं है, कि अगर आप सपोज़ किसी दवाई से ये क्योर हो रहा है तो वो कहते हैं कि ये एक्सपेरिमेंटली टेस्टेड नहीं है या एविडेंस बेस्ड नहीं है। तो आपका इस पर क्या कहना है? कई लोग इसे सूडो साइंस भी बोलते हैं, कई लोग प्लेसिबो बोलते हैं कि ये एक सिर्फ प्लेसिबो है। सो, किस हद तक ये एविडेंस बेस्ड है, हमारे यहाँ पे कैसे टेस्ट होते हैं? अभी हम बात कर रहे थे, पूरी आप डॉक्टर की पढ़ाई होती है इसके ऊपर, पूरा कोर्स है completely. So how it is not evidence based, I don't get it.
देखिए, प्रॉपर एविडेंस है, अगर मैं इसको कई स्तरों में बताना चाहूँगा, जो पेशेंट मेरे पास आते हैं, हमारे पास आते हैं, तो उसकी प्रॉपर मेडिकल रिपोर्ट होती है, डायग्नोसिस उसका ब्लड रिपोर्ट्स में होता है, जिसमें वो नॉर्मल कहीं और पर डायग्नोसिस कराएगा, उसका C B C, L F T, K F T या जो भी ब्लड रिपोर्ट्स होनी है, उसका अगर एक्सरे होना है, अल्ट्रासाउंड होना है, सी टी होना है, एम आर आई होना है, वो बिफोर की रिपोर्ट है उसकी। सबसे पहला तो पेशेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं कि वो बिफोर की रिपोर्ट है उसकी, उसने ट्रीटमेंट लिया। एलोपैथी में भी तो वो यही करता है ना, बाद में दोबारा रिपोर्ट कराता है, थायराइड की दवाई खाता है, फिर थायराइड देखता है कि भैया तीन महीने दवाई खाई, मेरा थायराइड कंट्रोल हुआ नहीं हुआ, थायराइड प्रोफाइल कराएगा, T three T four T S H कराएगा, तीन महीने के बाद वो रिपीट कराएगा उसको। हमारे यहाँ पे भी सेम होगा, आप पहले बिफोर की रिपोर्ट कराओ, आयुर्वेदिक कहीं पे भी किसी भी डॉक्टर से आप ट्रीटमेंट करा रहे हो, वही रिपोर्ट आप तीन महीने बाद कराओ, बिफोर और आफ्टर में आपको चेंजेस नजर आएंगे किस तरीके से आ रहे हैं चेंजेस। आप वहाँ पे भी देखो क्या थायराइड ठीक होता है किसी पेशेंट का। मैंने आज तक नहीं देखा कि कोई दवाई, एक एक प्रॉब्लम एलोपैथी की, एक ऐसी बीमारी जो दवाइयों से ठीक होती हो, बीपी ठीक होता है, शुगर ठीक होता है, थायराइड ठीक होता है दवाइयों के कारण।
सिर्फ सिम्टम गिरते हैं बस।
सिम्टम्स भी नहीं है तो बढ़ती चली जाती है। अगर आप शुगर देखोगे स्टार्टिंग में किसी का एच बी वन से कम होगा, ग्रेजुअली वो बढ़ता चला जाएगा। उसके बाद उसकी शुगर के बाद बताते हैं कि एक गोली से काम नहीं हो रहा, आप दो गोली ले लो, फिर वो चार गोली ले लो, फिर इंसुलिन ले लो। इंसुलिन के बाद फिर लंबे समय के बाद आप जो है आपकी लीवर पे, हार्ट पे, किडनी पे, ब्रेन पे इफेक्ट आ गया, कॉम्प्लिकेशन आ गई, डायबिटिक नेफ्रोपैथी हो गई, न्यूरोपैथी हो गई, इस तरह की ये प्रॉब्लम जंजाल बनती चली जाती है। तो ये शुरुआत कहाँ से हुई कि प्रॉब्लम को मेंटेन करके धीरे धीरे बढ़ाया जा रहा है एक पर्टिकुलर जगह, जबकि उसका जड़ से इलाज करना भी संभव है। Same goes for blood pressure. Blood pressure अगर कोई दवाई खाता है तो सारी ज़िंदगी दवाई खा रहा है उसकी, ब्लड बीपी किसी का ठीक नहीं हो रहा, अगर वो केमिकल वाली दवाई खा रहा है तो बीपी ठीक नहीं हो रहा, वो सारी ज़िंदगी दवाई खा रहा है, मेंटेन हो रहा है टेम्प्रेरी, लेकिन वो भी टेम्प्रेरी हो रहा है। थोड़े टाइम बाद दो दवाइयों के बजाय चार दवाइयाँ, छः दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है। और ये बीपी और शुगर दोनों भाई बहन है, जहाँ पे बीपी आता है थोड़े टाइम बाद शुगर भी आ जाती है, क्योंकि दवाई के भी साइड इफेक्ट होते हैं, और शुगर होता है तो थोड़े टाइम बाद बीपी भी हो जाता है। ऐसी एक भी जो है जो दवाइयों और गोलियों के कारण बीमारी ठीक होती हो, ऐसी कोई भी केमिकल वाली दवाइयों से तो ठीक नहीं होती। जबकि Ayurveda जो है वो जड़ से काम करने पे विश्वास करता है, रूट कॉज पे काम करने पे विश्वास करता है, होलिस्टिक अप्रोच के साथ काम करता है। बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं उसको अलग अलग कंसिडर नहीं कर सकते हम। It is an holistic approach, जहाँ पे हम पूरी बॉडी के ऊपर ध्यान देते हैं और उसी हिसाब से करते हैं कि बीमारी जो है वो जड़ से ठीक हो।
सो, जड़ इसमें क्या होती है? जैसे जो एलोपैथी की अप्रोच है वो एक पार्ट को अलग करके करना है, और Ayurveda में I think वात पित्त कफ उसका कुछ कॉन्सेप्ट लेते हैं, अगर वो आप क्लियर कर सकें।
जी बिल्कुल।
कोर एसेंस Ayurveda का क्या है?
दूसरा जो आपने एविडेंसेस की बात कही थी तो मैं उसके लिए भी कुछ ऐड करता हूँ।
श्योर श्योर।
एविडेंसेस जो है ना, इसके अंदर एक तो ये पेशेंट के लिए एविडेंसेस होगा, दूसरा अगर कोई भी आयुर्वेदिक मेडिसिन अप्रूव होने जाती है उसमें प्रॉपर क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं। क्लिनिकल ट्रायल्स के बाद वो मेडिसिन जो है अप्रूव होती है। ये सब कब हो रहा है?
हाँ यस।
जबकि Ayurveda यानी कि आयुष का बजट जो है पूरे इंडिया का, वो एम्स दिल्ली के बजट से भी कम है।
जो दिल्ली एम्स एक हॉस्पिटल है उसका बजट और आयुष का पूरा बजट, तो एम्स दिल्ली का बजट ज़्यादा है। मैं पूरी एलोपैथी की बात नहीं कर रहा, ये सब उसके बावजूद भी हो रहा है और दुनिया भर की रिसर्चेज और रिपोर्ट जो है वो आयुष की वेबसाइट पर उपलब्ध है। वहाँ जाकर भी आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से क्या क्या एविडेंस बेस्ड चीज़ें हो रही हैं।
तो मतलब जो एग्जैक्टली एक एलोपैथिक दवाई के लिए जो क्लिनिकल ट्रायल रन होती है, जो एक्सपेरिमेंट रन होता है, एग्जैक्टली वैसा का वैसा ट्रायल हमारी आयुर्वेदिक मेडिसिन के लिए भी रन होते हैं।
बिल्कुल रन होता है, क्लिनिकल ट्रायल्स रन होते हैं पेशेंट के, उसके बाद ही वो मेडिसिन अप्रूव होती है, उसके बाद ही वो हम उसको मार्केट में ला सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पे क्या होता है, हम जो जो पेशेंट को मेडिसिन देते हैं हम उसको हमारे यहाँ पे अपनी मेडिसिन बनाई हुई ही देते हैं, हम मार्केट की मेडिसिन पर निर्भर नहीं रहते। तो क्या होता है, उससे मेडिसिन की एफिकेसी और मेडिसिन मेडिसिन के रिजल्ट्स में बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है। जब पेशेंट की जो दवाई होती है वो उसी के अनुसार, उसी की बीमारी के अनुसार, उसी की अवस्था के अनुसार बनाई जाती है, उसके रिजल्ट्स ही नेक्स्ट लेवल पर होते हैं।
ओके। जैसे एलोपैथिक दवाइयाँ कोई कंपनी बनाती है तो उसके कुछ रूल्स होते हैं, Ayurveda में भी वो रूल है या कोई भी उन दवाइयों को बना सकते हैं?
Ayurveda के रूल्स जो हैं वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट है मेरे हिसाब से, क्योंकि एलोपैथी की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को एक एक बी फार्मा की ज़रूरत होती है, लेकिन यहाँ पे आयुर्वेदिक वाले में बी फार्म भी चाहिए उनको, बी एम एस की भी रिक्वायरमेंट है।
अच्छा।
तो मेरे हिसाब से उस पॉइंट ऑफ व्यू से Ayurveda में भी प्रॉपर जो है वो सिस्टम से ही काम हो रहा है और मेडिसिन भी जो है वो अच्छी क्वालिटी की है। लेकिन अगर जो वैद्य है वो अपने मरीज़ के लिए अगर खुद दवाई बना के देता है तो उससे बढ़िया रिजल्ट, बाहर की दवाई पर निर्भर नहीं है, तो उससे बढ़िया रिजल्ट नहीं आ सकता। कितने पेशेंट्स हैं जिनकी डायबिटीज़ ठीक हुई है, कितने पेशेंट्स हैं जिनका बीपी ठीक हुआ है, वेट लॉस के कितने पेशेंट आते हैं उनका वेट लॉस हुआ है, किडनी जिनका जीएफआर कम था उनका जीएफआर इंप्रूव हुआ है, जिनका डायलिसिस चल रहा था डायलिसिस रिड्यूस हुआ है, कितने पेशेंट हैं जिनका थायराइड जो है वो कम्प्लीटली ठीक हो गया। ऐसे एक नहीं, सैकड़ों नहीं, हज़ारों की संख्या में इस तरह के पेशेंट हैं जहाँ पे बिफोर की रिपोर्ट है और आफ्टर की रिपोर्ट है। ये सारी वीडियोस हमारे यूट्यूब पर भी उपलब्ध है, जहाँ पे पेशेंट मेरे सामने समक्ष बैठा है और हम उसकी वीडियो देख के बता रहे हैं, उसकी रिपोर्ट अपनी वो करा के लाता है जहाँ से भी वो आता है। सपोज कीजिए कोई एक एक्स जगह से आया तो वो अपनी लोकल रिपोर्ट करा के बिफोर की और आफ्टर की लाता है। तो इससे बड़ा बिफोर और आफ्टर से बड़ा क्या साइंटिफिक होगा कि पहले क्या प्रॉब्लम थी और अब क्या प्रॉब्लम है, वो हमारे सामने ही है।
आई थिंक काफ़ी लोगों का इससे जो मिथ है वो हटेगा and they will gain more trust on our Ayurveda. So हम एक और बात बीच में कर रहे थे कि होलिस्टिक अप्रोच है, तो ज़्यादातर आई थिंक वात, पित्त और कफ को मेन एलिमेंट माना जाता है Ayurveda में। So how it core essence क्या है Ayurveda का, किस प्रिंसिपल पे ये काम करता है?
देखिए, Ayurveda में तीन दोष बताए गए हैं जो वात, पित्त और कफ आपने बताए, और सात धातुएं बताई गई हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, और बहत्तर हजार नाड़ियां हैं जो हमारे शरीर को चलाती हैं।
अच्छा।
अब जिस प्रकार से सूर्य, चंद्रमा और वायु संसार को चलाते हैं, उसी प्रकार से वात, पित्त और कफ जो है वो हमारे शरीर को चला। तो ये उसी प्रकार से आप समझ सकते हैं कि वात, पित्त, कफ हमारे शरीर में प्रॉपरली बैलेंस्ड होने चाहिए। अगर ये त्रिदोष प्रॉपरली बैलेंस्ड हैं तो हमारे को कोई बीमारी नहीं हो, हम बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। हमारा अल्टीमेट एम यह है कि इनमें से कोई दोष ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ता है तो वो बीमारी की फॉर्म में आ जाता है, ज़रूरत से ज़्यादा कम होगा तो वो बीमारी की फॉर्म में ले आएगा।
अच्छा।
तो हमारे को इन तीनों दोषों का बैलेंस बना के रखना ज़रूरी है, आवश्यक है।
अगर आप कुछ एग्जाम्पल दे सकें, जैसे अगर वात बढ़ता है तो कौन सी बीमारी आती है या कफ से क्या आती है, if you can give some examples.
देखिए, वात बढ़ता है तो जैसे जोड़ों का दर्द होना, इस तरीके के घुटनों का दर्द हो गया, जैसे स्पाइनल प्रॉब्लम्स हो गई, इस तरह के जो इश्यूज आते हैं वो बात जितने भी प्रकार के दर्द हैं वो सारे वात से रिलेटेड हैं, बॉडी में जो भी आ रहे हैं।
बॉडी में जो पेन आ रहे हैं बिना फिजिकल चोट के जो आ रहे हैं कि आपको चोट भी नहीं लगी थी लेकिन फिर भी देखते हैं कि पेन, मेरी मदर के भी कई बार ऐसे ये अंगूठे के यहाँ पे पेन आता है, उनको कई बार इंजेक्शन लेना पड़ता है, आयुर्वेदिक भी वो साथ में इलाज लेती हैं।
जी।
तो ये जितने भी ये बोन रिलेटेड पेन या जो फिजिकल चोट भी नहीं लगी लेकिन फिर भी आ गया तो वो वात से हो रहे हैं।
जी, वात से, वात जब बढ़ रहा है तब हो रहे हैं। जैसे वात को भी हम पांच कैटेगरी में आगे आगे इसको करते हैं, प्राण, अपान, उदान, समान, ये पांच प्रकार की वायु बताई गई है हमारे शरीर में।
ओके। अच्छा।
ये वायु हमारे हर वायु को अलग अलग रोल बताया गया किस प्रकार से। इसी प्रकार से अगर हम बात करें पित्त दोष बढ़ता है तो एसिडिटी का बहुत ज़्यादा होना, पिंपल्स का बहुत ज़्यादा होना, स्किन प्रॉब्लम्स होना। अगर कफ बढ़ता है तो आपने देखा होगा अस्थमा की प्रॉब्लम होना, जो भी सांस से रिलेटेड इश्यूज़ हैं वो कफ के बढ़ने के कारण होते हैं, लंग्स के बढ़ने, लंग्स में लंग्स से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं। तो इस तरीके से हमने बाइफर्केशन करा हुआ है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं अगर हम अपनी डेली लाइफ में फॉलो करें तो हम बीमार ही नहीं पड़ते। Ayurveda क्या कहता है? Ayurveda ना सबसे पहले समझना पड़ेगा, बहुत कंफ्यूज हैं लोग कि Ayurveda क्या है। स्वास्थ्य से स्वास्थ्य रक्षणा मातुरस्य विकार प्रश्न। Ayurveda कहता है कि Ayurveda का पहला प्रयोजन यह है कि आपका स्वास्थ्य, आप जो स्वस्थ हैं वो स्वस्थ, वो स्वस्थ ही रहे, वो बीमार ना पड़े। और दूसरा प्रयोजन क्या है, दूसरा एम क्या है, जो बीमार है उसको ठीक कर। दुनिया में सौ से अधिक पैथी है, लेकिन Ayurveda एक पैथी है जो कहती है बीमारी ना पड़ो। अगर आप Ayurveda का पालन अच्छे से कर लेते हो, अगर आप अच्छे से प्रॉपरली आहार विहार दिनचर्या का फॉलो करते हो तो आप बीमार ही नहीं पड़ोगे। दवाइयों की ज़रूरत तो बाद में पड़ेगी ना।
यानी प्रिवेंशन और क्योर दोनों में काम हो रहा है।
दोनों में काम हो रहा है, लेकिन प्रिवेंशन पे भी बहुत ज़्यादा जोर है। बाकी सब पैथीज में क्योर पे, ट्रीटमेंट पे जोर है।
यस।
यहाँ पे प्रिवेंशन के बीमारी ना पड़ो।
यस।
आप इस प्रकार की आपका आहार विहार होना चाहिए, इस प्रकार की दिनचर्या होनी चाहिए, सब चीज़ें बहुत अच्छे से बताई गई हैं किस किस तरीके से होनी चाहिए जिससे आप बीमार ही नहीं पड़ रहे। आपके वात पित्त कफ बैलेंस चल रहे हैं। जैसे बहुत से लोग आपने अगर देखा होगा तो क्या होता है, अगर आप ये फॉलो कर लोगे ना तो मैं ये कह सकता हूँ कि 90 परसेंट बीमारियाँ जो है वो आएंगी नहीं। 90 परसेंट बीमारियाँ शरीर में नहीं आएंगी अगर एक छोटा सा सूत्र फॉलो कर लेंगे।
जैसे कि
भोजन अंते विषम वारी, यानी कि भोजन के अंत में विष समान है वारी यानी पानी।
अच्छा।
पानी जब हम पीते हैं ना, बहुत से लोग क्या होता है, खाना खाया पानी पिया, खाना खाया पानी पिया, लेकिन जब वो पानी हम पीते हैं तो हमारे जठर अग्नि होती है जो पेट की अग्नि होती है। जिस प्रकार खाने को बनाने में अग्नि काम आती है, उसी प्रकार खाने को पचाने में अग्नि होती है पेट में, जिसे कहते हैं जठर अग्नि, वो काम आती है। तो जैसे खाना बनेगा नहीं अगर वो अग्नि नहीं होगी, वैसे खाना पचेगा नहीं अगर हमारे पेट की अग्नि नहीं होगी। तो अगर हम जो बनाने वाली खाने की जो जो बन रहा है खाना उस समय उसमें पानी डाल दे तो वो अग्नि क्या होगा, उसको वो बुझ जाएगी अग्नि।
खराब हो जाएगा।
इसी प्रकार से हमारी जठर अग्नि है। अगर हमने खाने के बाद पानी पिया तो वो अग्नि बुझ जाएगी और वही खाना जो है वो अनडाइजेस्टेड फूड की फॉर्म में आम बन जाएगा। आम कहते हैं अनडाइजेस्टेड फूड जो हमारे शरीर में जाके इकट्ठा होता है, जो सौ से ज़्यादा बीमारियों का कारण है। अगर ये छोटा सा सूत्र फॉलो कर लिया तो सौ से ज़्यादा बीमारियों से निजात मिल सकती है। भोजन अंते विषमवारी। लेकिन बहुत से लोगों को ये पता ही नहीं होता, उनकी आदत बनी होती है, उनके दिमाग में होता है कि पानी नहीं पियेंगे तो खाना नीचे कैसे जाएगा। बहुत बड़ा वहम है। खाना जठर अग्नि बचा रही है, उसके बाद वो सात धातुएं बना रही है, रस रक्त मांस में दस्ती मज्जा शुक्र। हमें पानी कम से कम 48 मिनट तक पानी नहीं पीना है खाने के, खाना खाने के बाद 48 मिनट्स तक पानी नहीं पीना है, और खाना खाने से पहले भी आधा घंटा पानी नहीं पीना है।
अच्छा।
ये बहुत ज़रूरी सूत्र है, बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है, जो हमारे वात पित्त कफ को भी बैलेंस करेगा और आम भी उत्पन्न नहीं होने देगा शरीर में। इसी तरीके से बहुत से लोग ना और भी छोटी छोटी गलतियां करते रहते हैं। मतलब मुझे लगता है कि मैं कैसे लोगों को बता पाऊँ कि अगर ये चीज़ें ना करें तो आप शायद बीमार ही ना पड़ो।
और अगर कुछ प्रिवेंशन में आप बता सके, because that this was a very good point, because many people I have seen खाने के तुरंत बाद बहुत सारा पानी पीते हैं, और क्या केयर कर कर सकते हैं?
बहुत से लोग पानी की बात अगर कर रहे हैं तो पानी में क्या होता है, पानी कैसे पीते हैं, पानी को पीते हैं गटागट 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 गटागट,
एक साथ तुरंत। हाँ, आजकल तो बोतल से भी पीते हैं तो सीधा गटका जाता है।
तुरंत पी लिया 200 500 एम एल जितना, सीधा सीधी पूरी बॉटल, आधी बॉटल पेट में ऐसे पी लेते हैं।
हाँ हाँ।
तो वो पानी पीने का तरीका सबसे ज़्यादा ख़राब है। एक बहुत पावरफुल सूत्र है वात पित्त कफ को बैलेंस करने का कि आप जब भी पानी पिएं तो सिप सिप करके पिएं, घूट घूट करके।
गट्टागट पानी को नहीं पीना है। अब आप बता रहे थे कि इसके पीछे की साइंस क्या है, तो साइंस ये है इसके पीछे की कि हमारे पेट में क्या है, अम्लता है, यानी कि एसिड है, और हमारे मुंह में क्या है, क्षार है, यानी कि बेसिक है, सलाइवा है। जब हम पानी पीते हैं तो वो सलाइवा पानी में मिलता है और वो पानी पेट में चला जाता है। तो पेट में एसिड था या क्षार था, पानी में सलाइवा मिला, वो सलाइवा मिला हुआ पानी पेट में गया तो बेसिक और एसिड मिलके न्यूट्रल हो गया। 108 बीमारियों से बचने का सबसे सरल सूत्र है ये। अगर हम ये फॉलो करते हैं तो वात पित्त कफ भी बैलेंस होंगे और शरीर में बीमारियां आएंगी ही नहीं। इलाज तो तब कराएंगे जब बीमारी आ रही है, लेकिन Ayurveda कहता है कि आप ऐसा आहार विहार दिनचर्या परिचर्या रखो कि आप बीमारी ना पड़ो।
सो ट्रू,
तो ये छोटे छोटे सूत्र अगर फॉलो कर लिए तो I think ये बीमारी नहीं पड़ेंगे।
सही बात है। और प्रिवेंशन पे एलोपैथी में तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, they don't talk about prevention, they only talk about cure.
आप खा रहे हो तो आपको कहते हैं कि आप बीमारी में सब कुछ खा लो, आप दवाई भी खा लो, आप बीमारी भी, आप बीमारी में सब कुछ खा भी लो। जबकि खाने पीने का बहुत महत्वपूर्ण वर्णन दिया गया है Ayurveda के अंदर कि क्या खाना है, किस समय क्या नहीं खाना है। ये उसी प्रकार से है कि आपने ऊपर से नल चला रखा है और नीचे से आप जो है सफाई कर रहे हो, पोछा लगा रहे हो, तो क्या नीचे कभी भी सूखेगा?
नहीं सूखेगा।
तो आप खाना भी कुछ भी खाए जा रहे हो और आप जो है दवाइयाँ भी खा रहे हो, आप नमक भी भर के खा रहे हो और आप ची और आप जो है उसकी बीपी की दवाई भी खा रहे हो, आप सोडियम लेवल भी इंक्रीज ले रहे हो और बीपी की दवाई भी पूरी ले रहे हो, आप शुगर की दवाई भी खा रहे हो लेकिन आप दुनिया भर की चीज़ें वो भी खा रहे हो जिससे शुगर बढ़ रही है।
सो ट्रू।
आपका लाइफ स्टाइल ऐसा है और आप थायराइड की दवाई भी खा रहे हो कि आपका लाइफ स्टाइल ऐसा है कि थायराइड कंट्रोल नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम हमारा खाना पीना किस प्रकार होना चाहिए, हमारा आहार विहार किस प्रकार होना चाहिए।
सो बीपी में भी इन्हीं तरीके से प्रिवेंशन होगी जैसा हार्ट में है?
देखिए बीपी बीपी जो है ना वो हार्ट से रिलेटेड ही है, बट होता क्या है बीपी और हार्ट दोनों के लिए ज़रूरी है कि हम सोडियम लेवल को कम रखें।
ओके,
सोडियम लेवल हमने बढ़ा दिया है पिछले कुछ सालों में, पिछले कुछ डिकेड्स में। क्या हुआ, पहले हम लोग जो है खाना बनाने के समय में सॉल्ट डाला करते थे, और वेस्ट में क्या होता था, वो खाना बनाने के समय सॉल्ट का प्रयोग नहीं करते थे, वो टेबल सॉल्ट का प्रयोग करते थे। खाना बनने के बाद जो टेबल पे सॉल्ट रखते थे और वो सॉल्ट को डाल लेते थे।
राइट,
बट हमने क्या किया, हमने वेस्ट को आंख बंद करके कॉपी कर दिया। हमने खाना बनाने के समय भी सॉल्ट डाल लिया और हमने टेबल सॉल्ट भी डाल लिया। सॉल्ट का हमने सोडियम हमने डबल कर दिया। अब इस डबल सोडियम के कारण बीपी जो है वो बहुत तेजी से बहुत सारे लोगों का बढ़ता चला जा। Number one. Number two, BP control करने के लिए हमें सोडियम लेवल को कम करना है। जो नमक आप यूज़ करते हैं, आयोडीन वाला नमक, उसमें सोडियम कंटेंट सबसे ज़्यादा होता है। बॉडी में उतने सोडियम के बगैर भी काम चल जाएगा। तो उसकी जगह पे सेंधा नमक का यूज़ करना है। सेंधा नमक जिसे इस व्रत वाला नमक भी कहते हैं, पाकिस्तानी नमक भी कहा जाता है, उसका प्रयोग करेंगे उसमें सोडियम का लेवल जो है वो कम होता है।
ओके।
सोडियम लेवल कम होने के कारण वो बीपी को उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ाएगा। ये दो चीज़ें नमक के लिए कर लो। बीपी की गोली तीन महीने के अंदर अगर साथ में कुछ चीज़ें फॉलो कर ली तो 80 परसेंट छूट जाएगी। नमक कम करने से, सोडियम लेवल को कम करने से अगर ये चीज़ें दो तीन कर ली, सेंधा नमक से उसे बदल दिया हमने और नमक को हमने यूज़ कम कर दिया, तो बीपी कितने लाखों लोगों का कंट्रोल हो जाएगा। बी, बीमारी तो कंट्रोल होगी और बीमारी पे जो पैसा खर्च होता है वो भी कंट्रोल होगा और जो पैसा वो विदेशों में जाता है, विदेशी दवा कंपनियों पे जाता है, वो भी बचेगा।
पुनीत जी, आप किडनी पे भी काफ़ी Health के बारे में बात करते हैं, so if you can guide our audience that अपनी किडनी की Health को Ayurveda को फॉलो करते हुए किस तरीके से हम आ, सुरक्षित रख सकते हैं, कैसे उसे एनहेंस कर सकते हैं।
देखिए, सबसे पहले किडनी की Health के लिए एक ऐसी चीज़ ज़रूरी है, आ, हम जो भी खाते हैं, हम जो भी पीते हैं, सब चीज़ों को एडल्टरेट कर सकते हैं, चाहे वो आटा हो, चावल हो, दाल हो, सब्जी हो, कुछ भी हो, यू नेम एनीथिंग, सब कुछ एडल्ट्रेशन पॉसिबल है। लेकिन एक चीज़ ऐसी है जिसमें एडल्ट्रेशन पॉसिबल नहीं है और वो किडनी के लिए अमृत है।
जी।
किडनी के लिए अमृत है। जितने भी लोग आपका ये podcast देख रहे हैं वो इसको डेली बेसिस पे लेना शुरू कर दें। आपकी किडनी तो ठीक रहेगी ही रहेगी, लेकिन आपके शरीर जो है वो डेली बेसिस पे डिटॉक्स भी करेगा। और ये एक ऐसी चीज़ है जिसे एडल्टरेशन भी पॉसिबल नहीं है, वो है नारियल पानी।
अच्छा।
डेली बेसिस पे अगर एक नारियल पानी का प्रयोग किया जाए तो एक तो वो डायूरेटिक होता है, शरीर की गंदगी को सारी बाहर निकालेगा। दूसरा वो किडनी के लिए अमृत समान है। जो किडनी जिनकी काम कर रही है, जिनकी किडनी खराब हो गई है, उनको नहीं लेना नारियल पानी। जिनकी किडनी प्रॉपर फंक्शन कर रही है उनके लिए नारियल पानी बहुत बढ़िया। ये ऐसी चीज़ है जिसे एडल्टरेट नहीं किया जा सकता।
ओके।
वर्ल्ड वॉर टू में जब खून की कमी हो गई थी तो इसका कॉम्पोजिशन और खून का कॉम्पोजिशन काफ़ी हद तक सिमिलर है, तो इसको डायरेक्ट भी चढ़ाया गया था। इतनी अच्छी चीज़ है नारियल। तो नारियल पानी का सेवन जो है वो आप डेली बेसिस पे सभी लोग करना शुरू कीजिए। डायूरेटिक है, नेचुरल डायूरेटिक है। और जो किडनी के पेशेंट है उनके लिए एक आप ये भी ले सकते हैं कि आप पुनर्नवा, मकई और कासनी का 100-100 ग्राम का पाउडर बना के रख लें।
ओके।
वो पाउडर बना के रखने के बाद 300 ग्राम आपका हो गया। 5 ग्राम आप उसको सुबह लीजिए, 5 ग्राम शाम को लीजिए, उसको बॉयल कर लीजिए पानी के अंदर। 5 ग्राम को पानी में बॉईल कर लीजिए, लगभग 50 से 100 एम एल पानी में उसे बॉईल करके उसे कम करके 25 एम एल तक कर दीजिए, 1/4 पानी में को कर दीजिए और उसको आप काढ़ा बना के पी लीजिए छान कर। किडनी का जी एफ आर जो है वो बढ़ने लग जाएगा अगर इतना भी कर लेंगे। पुनर्नवा, मकई और कासनी का काढ़ा बनाकर लेने से किडनी का जी एफ आर इम्प्रूव होगा पेशेंट्स का। घर बैठ के कर सकते हैं ये।
लवली।
ये Ayurveda जो है ना, इसमें सब चीज़ें प्रेजेंट है।
लेकिन हम जो है ना वो Ayurveda को भूलते चले जा रहे हैं।
राइट।
वेस्ट में जो है ना उनके पास जो केमिकल वाली दवाएं उनकी मजबूरी की देन है, हमारे पास कोई मजबूरी नहीं है। हमारे पास Ayurveda जो है बहुत सारी जड़ी बूटियाँ हमारे यहाँ पे उगती हैं, सूर्य का प्रकाश होता है, यहाँ पे टेम्परेचर के छः छः ऋतुएं होती हैं, सोलह क्लाइमेटिक जोन्स होते हैं, हर तरह की फसल होती है हमारे यहाँ। जबकि वहाँ पे इतना सब कुछ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर कई जगहों पे तो जर्मनी में, डेनमार्क में, बेल्जियम में टेम्परेचर भी काफ़ी काफ़ी रिड्यूस जाता है, तो उनके पास ऑप्शंस बहुत कम है, खाने पीने के ऑप्शंस ही बहुत कम है।
एक और प्रॉब्लम आजकल बहुत ज़्यादा बड़ी है और वो है इनफर्टिलिटी की। आज आप देखते हैं कि बहुत सारे लोग इस बात से परेशान हैं कि उनके बच्चे नहीं हो पाते, बिकॉज़ कई बार मेल स्पर्म में प्रॉब्लम है और कई बार फीमेल के एग में प्रॉब्लम है। सो Ayurveda में ये इनफर्टिलिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाए, और अगर ऐसे कपल्स हैं जो कंसीव करना चाहते हैं तो उसके लिए Ayurveda क्या सजेशंस देता है?
आईवीएफ एक प्रकार की इंडस्ट्री बन चुकी इंडस्ट्री बन गया है, मतलब इतने सारे लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है कि इतनी बड़े पैमाने पर यहाँ पे लोग आईवीएफ करा रहे हैं, हर जगह पे करा। आईवीएफ में जो होता है उसमें भी फेलियर के रेट्स बहुत ज़्यादा रहते हैं। नंबर वन, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट जो होता है आपको आईवीएफ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आप आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट फॉलो कर लेंगे।
जी।
पंचकर्म चिकित्सा में, वस्ती चिकित्सा में जो होता है, कई बहुत सी बार जो जो लोग कंसीव नहीं कर रहे होते लंबे समय तक, उनका पंचकर्मा यानी कि बॉडी का शोधन करके, शोधन इज़ द डिटॉक्सिफिकेशन करके पंचकर्मा के द्वारा काफ़ी बार देखा गया है कि जो कंसीव करने में जिनको प्रॉब्लम आ रही है उन्होंने आराम से कंसीव। साथ साथ जो मेल जो स्पर्म क्वालिटी और स्पर्म काउंट के इश्यूज रहते हैं वो भी इन्हेंस किया जा सकता है। Ayurveda में इस प्रकार की औषधियाँ हैं कि उनको भी बढ़ाया जा सकता है।
जैसे कि अगर कुछ आप
अश्वगंधा का प्रयोग जो है वो नाड़ियों के लिए भी बहुत सर्वश्रेष्ठ बताया गया। निरापद रूप से सभी लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। शीलाजीत का प्रयोग कर सकते हैं जिनको भी स्पर्म काउंट को इंक्रीज करना है, शीलाजीत बहुत अच्छी औषधि है। अश्वगंधा भी औषधि बहुत अच्छी है। इसके अलावा बहुत सारी अन्य औषधि है। वाजीकरण का पूरा प्रकरण बताया गया Ayurveda, लेकिन वो पेशेंट के अनुसार हम दे सकते हैं।
उसके लिए डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा।
डॉक्टर को कंसल्ट करके ही बताया जा सकता है कि उसको बीपी तो नहीं है, उसको शुगर तो नहीं है, लेकिन ये दो चीज़ें जनरली 99% लोग आराम से ले सकते हैं।
अश्वगंधा और शिलाजीत,
दो चीज़ें हम ले सकते हैं। इन दोनों चीज़ों में स्पर्म काउंट भी इंक्रीज होगा, क्वालिटी भी इन्हेंस होगी, प्लस खाने पीने का, उठने का, सोने का टाइम आपको ठीक करना, सर्केडियन रिदम आपको ठीक करनी है, रात को जिस समय सोना है उसी समय सोना है।
राइट।
ये चीज़ें तो खुद ही आपको सेल्फ डिसिप्लिन में लानी पड़ेंगी। मैं किसी वो ऑनलाइन डिलीवरी वाले से मिला तो वो कहता है हम सिर्फ फूड रात को ही डिलीवर करते हैं, दिन में ऑर्डर्स ही नहीं होते हैं। जबकि ये पूरा Ayurveda के विपरीत है। Ayurveda में क्लियर कट बताया गया है कि आपको सूर्यास्त के बाद कुछ नहीं खाना क्योंकि वो पचेगा नहीं, और सूर्योदय से पहले कुछ नहीं खाना। ये पाँच हज़ार साल पहले बताया गया था। इंटरमिटेंट फास्टिंग का कॉन्सेप्ट जो आज पढ़ रहे हैं, ये Ayurveda में महर्षि वाग्भट ने पाँच हज़ार साल पहले बताया था कि आपको खाने पीने का समय क्या रखना है। और यहाँ पे हम जो है ऑनलाइन चीज़ें जो है वो रात को ही मंगाए जाना। तो जितने भी लोग ये ऑनलाइन रात को ऑर्डर करते हैं, मैं उन सभी को बोलना चाहूँगा ये आप बिल्कुल बंद कर दीजिए, नहीं तो आप बीमारियों को न्योता दे रहे हैं। सूर्यास्त के बाद जो भी खाना खा रहा है वो हमारे पेट में जाके आम बनेगा, हमारे आंतों में जाके चिपकेगा, L D L, V L D L, cholesterol, इस तरह की जितने भी यूरिक एसिड, ये सब चीज़ें वो बढ़ाने का काम करता है। और आम जो है वो सौ से अधिक बीमारियों का कारण है। तो जितने भी लोग रात को खाना, स्पेशली बाहर का, मतलब खाने और सोने में तीन चार घंटे का गैप होना चाहिए, अराउंड फोर फोर आवर्स का gap is the ideal gap.
Right.
खाना खाते हैं और सो जाते हैं बहुत से लोग,
यस, बहुत लोगों के साथ यही होता
क्योंकि वो क्या करते हैं, उल्टा होता है, सुबह थोड़ा सा खाते हैं क्योंकि सुबह काम करना, लोगों की क्या माइंडसेट होता है, उसके बाद दोपहर को थोड़ा ज़्यादा खा लेते हैं, फिर रात को आराम से अब काम से टेंशन फ्री हो गए, अब पूरा भर के खाएंगे। जबकि इसके ऑपोजिट करना चाहिए, सुबह खाना चाहिए राजा की तरह, दोपहर को खाना चाहिए आदमी की तरह, और रात को खाना चाहिए भिखारी की तरह।
है।
और तीन बार खाना खाने का अगर पैटर्न अगर है तो वो भी कोई ज़रूरी नहीं है कि तीन बार खाना है हमें। जो एक बार खाना खाए वो योगी, जो दो बार खाना खाए वो भोगी, और जो तीन बार खाना खाए वो रोगी।
<laughs> तीन बार खाना भी नहीं है।
तो ये बहुत ज़रूरी, तीन बार खाने की हमारे शरीर को ज़रूरत नहीं है, हम मशीन को आराम ही नहीं देते। हमारे खाने को चार से चौबीस घंटे लगते हैं पचने में। जो हम खाना खाते हैं उसको डाइजेशन में चार से चौबीस घंटे का समय लगता है, depending upon the food that we are eating.
Yes,
किसी को चार घंटे, किसी को चौबीस घंटे। अब non veg, meat, red meat जो आपने बताया, वो सब चीज़ें जो चौबीस घंटे में पच, तो हमारे जी I T, हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, इन सबको तो आराम मिला ही नहीं ना, वो तो लगातार काम कर ही रहे, तो वो बीमारियों का कारण तो बनेगा ही बनेगा।
राइट,
आंतों में खाना तो जाके चिपकेगा ही चिपकेगा, वो जब चिपकेगा तो वो बीमारियां भी होंगी उससे। तो सूर्यास्त के बाद Ayurveda में खाना निषेध बताया गया। आई थिंक ये अगर फॉलो कर लेंगे तो बहुत सारी बीमारियां जो हैं वो आएंगी नहीं। आने के बाद चिकित्सा होगी अलग, लेकिन पहला ज़रूरी क्या है कि बीमारी बीमारी ना पड़ो आप। ये सारी चीज़ें वही हैं जो आपको बीमारी नहीं पड़ने देंगी। जो एक बड़ा एक वो है कि ये सब चीज़ें हमारे दिल्ली में हर तरह की रोड है, हुमायूं रोड, अकबर रोड, ये सफदरजंग रोड, सब तरह की रोड्स हैं यहाँ पे, लेकिन चरक रोड, सुश्रुत रोड, वाग्भट रोड नहीं है, इस तरह की कोई रोड नहीं है। ये चीज़ें अगर स्कूल में पढ़ाई जाएं, जो हमारे इतनी हमारे इन सब का कंट्रीब्यूशन रहा है, इतने बड़े बड़े महर्षि जो हुए हैं Ayurveda के, खाने क्या है, खाने का समय क्या है, पीने का समय क्या है, तो कितना बड़ा बर्डन जो है वो सरकारी पैसे का भी बचेगा और लोग भी स्वस्थ रहेंगे, जीडीपी पे भी बोझ नहीं पड़ेगा, Health के भी बजट जो है उसका भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा।
सो ट्रू.
तो ये बहुत ज़रूरी है।
कि हम जो खाना खा रहे हैं ना, वो खाना हमारे शरीर में पचे। हमने 100 ग्राम खाया और 100 ग्राम पचाया, बहुत अच्छी स्थिति है। हमने 200 ग्राम खाया और 100 ग्राम पचाया तो खराब स्थिति है।
तो यहाँ पे आपने गट का जिक्र छेड़ा है, तो gut health के लिए आजकल गट पे बहुत माइक्रोबायोम पे भी बहुत स्टडीज़ आ गई हैं, जहाँ पे आपके माइक्रोबायोम को स्टडी किया जाता है। तो अगर gut health में Ayurveda में क्या है और अपने गट में जो गुड बैक्टीरियाज हैं उन बैक्टीरियाज की Health के लिए भी Ayurveda में क्या प्रयोजन है?
gut health बहुत ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए। Ayurveda में तो सारी बीमारियों का कारण जो है पेट से बताया गया। पेट हमारा ठीक है तो काफ़ी बीमारियां हमें होंगी ही नहीं।
तो ट्रू।
तो gut health के लिए गुड बैक्टीरिया होते हैं हमारे शरीर में, बैड बैक्टीरिया होते हैं। हम जब एंटीबायोटिक खाते हैं ना तो वो बैड बैक्टीरिया के साथ साथ गुड बैक्टीरिया भी मार देती है हमारे इंटेस्टाइन।
जी।
तो ये भी एक बहुत गंभीर परिस्थिति हो जाती है। प्रोबायोटिक प्रीबायोटिक का कॉन्सेप्ट भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो gut health के लिए बहुत अच्छी और जो सभी लोग यूज़ करते हैं, लेकिन यूज़ करने का तरीका अगर उसको समझ लेंगे तो gut health बिल्कुल फर्स्ट क्लास रहेगी। वो है दही। दही का प्रयोग हम सब करते हैं, डेली बेसिस पे करते हैं। उससे बढ़िया हमारे गट के गुड बैक्टीरिया को बढ़ाने के लिए कोई चीज़ ही नहीं है। लेकिन दही के साथ ना कुछ प्रिकॉशंस लेनी ज़रूरी। दही में जब हम नमक डाल देते हैं तो वो जो दही के बैक्टीरिया होते हैं वो बैक्टीरिया को वो ख़त्म कर देते हैं। तो सिर्फ वो टेस्ट के लिए रह जाती है, उसमें बैक्टीरिया मर जाते हैं जब हम नमक डालते हैं, क्योंकि नमक केमिकली प्रोसेस्ड है, दही के गुड बैक्टीरिया उससे ख़त्म हो जाते हैं।
अच्छा।
इसी प्रकार से चीनी, चीनी अगर दही में डालते तो चीनी इज़ अगेन केमिकली प्रोसेस्ड, तो वो चीनी जो होती है वो दही के बैक्टीरिया को मार देती है। तो जो गुड बैक्टीरिया का बेनिफिट होना था पेट में जाके,
अच्छा, कई लोग ठंडा करके खाते हैं, वो भी नॉर्मल टेम्परेचर पे लेना चाहिए या फ्रिज में रखा हुआ, उससे फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा?
देखो दही जो है वो हमें नॉर्मल टेम्परेचर पे भी ले सकते हैं, फ्रिज का भी ले सकते हैं, लेकिन गर्म करके नहीं लेनी चाहिए।
ओके।
गर्म करके जब दही लेते हैं तो वो हमारे शरीर के लिए जहर बन जाती है, विष बन जाती है।
ओके, क्योंकि बैक्टीरिया तो ख़त्म हो गया उसका।
बैक्टीरिया भी ख़त्म हो गया। दूसरा, वो दही जो होती है, दही का अपने आप में ना उसका एक तासीर होती है जो गर्म होती है, उसे हमने और गर्म कर दिया। अब उस कारण क्या होता है, वो विष बन जाता है। वो संस्कार विरुद्ध बताया गया है Ayurveda में इसको। गर्म दही, दही को गर्म करना इज़ लाइक संस्कार उसका जो है उसके विरुद्ध हमने काम कर दिया। और ये हम एक सब्जी बना के भी लेते हैं जो हम डेली बेसिस पे स्पेशली नॉर्थ इंडिया में बहुत लेते हैं, इसको कहते हैं कढ़ी पकौड़ा। वो कढ़ी में डालते हैं दही को गर्म करके उसमें पकौड़ा डाल देते हैं, तो वो दही जो है वो गर्म की हुई वो हमारे शरीर के लिए जहर बन जाती है। दही बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन प्रिकॉशंस दही के साथ काफ़ी सारी हमें लेनी पड़ती हैं।
ओके।
इसके साथ साथ दही का सेवन जो है वो रात के समय में नहीं करना चाहिए, कफ वर्धक होता है, कफ बढ़ाता है। दिन में और दोपहर को कर सकते
हाँ, रात में बड़ा मना किया जाता है कि दही रात को मत लो वरना आपका कफ बढ़ेगा।
हैं। बिल्कुल बिल्कुल, दही रात को कफ बढ़ाता है।
और उसके साथ साथ कुछ चीज़ें हम जो मार्केट की दही आती है वो हमारे को उतना फ़ायदा नहीं करती क्योंकि वो पैस्चराइज होती है। जो हम अगर घर में दही बनाएं तो वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए बेनिफिशियल रहती है।
अच्छा, आजकल तो सब बाहर से ही मंगा के, अमूल के जो आते हैं डब्बे वही मंगाते हैं।
बाहर से ही डिपेंड है। हाँ हाँ, वो पैस्चराइज है, वो उतना फ़ायदा नहीं करेगी हमें, नहीं नहीं फ़ायदा बिल्कुल।
उसका नहीं है फ़ायदा?
घर की जो दही है वही फ़ायदा करेगी। घर में भी और ज़्यादा बेनिफिट चाहिए तो मिट्टी के बर्तन में अगर दही जमाते हैं तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट रहेगा।
कैसे, उसमें क्या चीज़ एक्स्ट्रा होती है अगर मिट्टी में हमने किया तो?
मिट्टी के बर्तन में लगभग हम 18 से 19 पोषक तत्व होते हैं, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सब मिट्टी के में होता है। वो मिट्टी के तत्व बर्तन में जब हम दही जमाएंगे तो वो सारे तत्व दही में आते हैं। जितने भी हम कैल्शियम की गोलियां खा रहे हैं, आयरन की गोलियां खा रहे हैं, ये सब चीज़ें छूट जाएंगी अगर हम मिट्टी का बर्तन, अर्दन पॉट्स का यूज़ दोबारा से शुरू कर देंगे, जो पहले ज़माने में किया भी करते थे। हांडी दाल हुआ करती थी और उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता था। लेकिन हमने क्या करा, हमने इन सब चीज़ों को छोड़कर हमने आजकल एल्यूमिनियम के प्रेशर कुकर ले आए, वो एयर फ्रायर आ गए, माइक्रोवेव आ गए। Ayurveda के अनुसार हमें वो खाना नहीं खाना चाहिए जिस पे सूर्य का प्रकाश ना पड़ा हो और हवा का स्पर्श ना पड़ा हो, वायु का स्पर्श ना पड़ा हो।
अच्छा,
तो जितने भी माइक्रोवेव हैं, जितने भी एयर फ्रायर हैं, ये सब चीज़ें हमारे लिए नुकसानदेह हैं, जहर हैं।
तो जैसे माइक्रोवेव में,
और कैंसर का सबसे बड़ा कारण है माइक्रोवेव का ओवर यूज़ करना, एयर फ्रायर का यूज़ करना।
अच्छा।
इसकी जो रेज होती है ये खाने में कैंसर के तत्व को बढ़ाती है और कैंसर का कारण बनती है हमारे शरीर में जाकर। माइक्रोवेव तो ऐसी चीज़ है कि किसी को दान में भी नहीं देना। खाना फ्रिज में रखा हुआ है और उस खाने को गर्म किया और गर्म खाने को माइक्रोवेव में करके खा लिया, शरीर में कुछ फ़ायदा नहीं करेगा, कैंसर सेल्स को बढ़ावा देगा। ये माइक्रोवेव की रेज इतनी खतरनाक है। हम चारों तरफ इसी में डूबे हुए हैं। हमारे हम कहते हैं कि हम बनाएंगे, गर्म करेंगे, टाइम लगेगा। टाइम लगेगा तो लगा लो, क्योंकि नहीं तो बीमारी में बाद में टाइम लगाना पड़ेगा, जो माइक्रोवेव के ज़रिए हम टाइम बचा रहे हैं। इसको आज ही आप अपने घर से निकाल के फेंक दीजिए, किसी को दान में भी नहीं देना, इतनी खतरनाक चीज़ है ये।
<laughs> ओह, दैट्स न्यू इंफॉर्मेशन।
जी जी जी, इसकी रेज जो होती हैं those are very dangerous rays, और खाने में वो इस तरीके के परिवर्तन कर देती हैं जिससे हमारे शरीर में जाके भिन्न भिन्न प्रकार की बीमारियां उत्पन्न होती हैं, जिसमें कैंसर एक बहुत बड़ी बीमारी।
और एक और मैं चाहूँगा कि डायबिटीज़ एक बहुत बड़ा मुद्दा आजकल रहता है, हम डायबिटीज़ की कैपिटल बनते जा रहे हैं, उस पर अगर आप कुछ टिप्स लोगों को दे सकें कि कैसे डायबिटीज़ में Ayurveda मदद कर सकता है, प्रिवेंशन में स्पेशली।
देखिए, डायबिटीज़ जो है ना, वो एक ऐसी बीमारी है जो बहुत तेज़ी से बढ़ती चली जाती है, जिसकी कॉम्प्लिकेशन उस बीमारी से ज़्यादा डेंजरस हो जाते हैं।
जी।
पहले मेडिसिन चली, फिर इंसुलिन चला, फिर जो है उसके कॉम्प्लिकेशन आ गए, ब्रेन पे, हार्ट पे, किडनी पे, लीवर पे डैमेज आने शुरू हो जाते हैं। तो डायबिटीज़ की प्रिवेंशन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है रुकावट, जो सबसे बड़ी रुकावट है डायबिटीज़ को ठीक करने में वह चीनी। चीनी को बिल्कुल हमें बंद करना है, नंबर वन। चीनी में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमारे शरीर को बहुत ज़रूरी हो, चाहिए हो। हमारे शरीर को अट्ठारह से बीस पोषक तत्व चाहिए होते हैं। तो चीनी में ऐसा एक भी तत्व नहीं है। चीनी में क्या विटामिन है? ए बी सी डी हमारे बॉडी को चाहिए होते हैं। कुछ इस तरीके का विटामिन है? नहीं है। चीनी में क्या फॉस्फोरस है? चीनी में क्या पोटेशियम है? चीनी में क्या प्रोटीन है? चीनी में ऐसा क्या है जो हमारे शरीर को चाहिए?
कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी हम चीनी जो है वो रोज़ हर जगह पे ले रहे हैं। चीनी में हम पूरे डूब चुके हैं, हम हर चीज़ में चीनी ले रहे हैं।
टेस्ट के लिए।
चाय में चीनी है, टेस्ट के लिए है।
हाँ। यस।
कोल्ड ड्रिंक में चीनी है, टेस्ट के लिए है। फिजी ड्रिंक में चीनी है, टेस्ट के लिए है। मिठाइयों में चीनी है, टेस्ट के लिए है। कुछ प्रांतों में तो खाने पीने में दालों में भी चीनी यूज़ होती है, टेस्ट के लिए होती है। लेकिन चीनी जो है वो जहर के समान है। अब आप कहोगे चीनी में मीठापन है टेस्ट के लिए, वो टेस्ट और मीठापन भी हमारे किसी काम का नहीं है, क्योंकि जो चीनी का जो मीठापन है वो है शुगर का जो मीठापन है वो सुक्रोज।
<laughs> यस।
हमारे शरीर को जो मीठापन चाहिए वो तो फ्रक्टोज। फ्रक्टोज जो मीठापन है वो कहाँ पे अवेलेबल होता है? वो होता है फ्रूट्स में।
फ्रूट्स में।
आम में फ्रक्टोज होता है, जितने भी फल हैं जो भगवान के बनाई हुई चीज़ है उन सभी में फ्रक्टोज की अवेलेबिलिटी रहती है। लेकिन हम जो है वो सुक्रोज ले रहे हैं, तो सबसे पहले तो चीनी को हमें बंद करना है। चीनी जो है वो कोकेन के बाद सेकंड मोस्ट एडिक्टिव चीज़ है। हमारे को आदत पड़ जाती है, उसकी पूरे शरीर को नुकसान देती है। बहुत अल्ट्रा प्रोसेस्ड होती है। सल्फर का प्रयोग होता है चीनी को साफ़ करने में। चीनी की मिल से आप कभी बाहर निकलो तो आपके नाक आपको बंद करके निकलना पड़ेगा, इतनी गंदी स्मेल होती है वहाँ पर। नंबर वन। दूसरा, अगर हमें शुगर ठीक करनी है तो हमारे को अपना साथ में अपना रूटीन चेंज करना है। हमारे को 45 मिनट्स के लिए एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूर करनी है।
जी।
ज़रूरी है एक्सरसाइज करना। सीडेंट्री लाइफस्टाइल हो चुका है बहुत सारे लोगों का। आपने कभी देखा होगा ये लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसऑर्डर है। बहुत कम बार ऐसा होता है कि ये कभी किसी रिक्शा पुलर को या कोई ब्लू कॉलर वाले को डायबिटीज़ हो गई। ये डायबिटीज़ जो है ये जनरली वाइट कॉलर लोगों को ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके पीछे का रीज़न है क्योंकि उन, उनकी एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा कम होती है।
राइट।
एक्सरसाइज को हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बढ़ाना है। उससे भी शुगर जो है वो प्रिवेंटेड रहेगी, नहीं आएगी शुगर।
सो ट्रू.
इस तरह की अगर छोटी छोटी चीज़ें भी फॉलो कर ले तो हमें बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट। बहुत सी बार पेशेंट को पता ही नहीं चलता उसको शुगर हो गई है। तो उन सभी के लिए मैं बता दूं, जिन लोगों को अगर पति पत्नी आपस में बना के ना रख पाएँ तो समझ लीजिए शुगर हो गई है, डायबिटीज़ हो गई है या होने वाली है। बारी बारी अगर किसी का गला सूख रहा है तो शुगर हो गई है या होने वाली है, टेस्ट करा लीजिए। तीन टेस्ट होते हैं उसके। H B A one C तीन महीने की एवरेज शुगर का टेस्ट होता है, वो आप करा सकते हैं। उसके साथ साथ फास्टिंग शुगर का टेस्ट होता है और पी पी शुगर का टेस्ट होता है, पोस्ट पैरेंडियल एंड फास्टिंग, ये तीन शुगर के टेस्ट आप करा लीजिए। केवल फास्टिंग और पीपी के बेसिस पे शुगर यानी कि डायबिटीज़ की जजमेंट नहीं करनी है। डायबिटीज़ के लिए H B A one C test बहुत ज़रूरी है, उसको आप कराइए। और अगर अर्ली स्टेजेस है तो रिवर्सल बहुत पॉसिबल है, बहुत अच्छे से पॉसिबल, लाइफस्टाइल चेंजेस करके ही पॉसिबल है। नहीं तो आप अपने नियर बाई किसी आयुर्वेद चिकित्सक से मिलिए जो भी आपके आसपास है, और वहाँ पे आयुर्वेदिक औषधियाँ शुरू कीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स नजर आएंगे।
और वेट लॉस का कितना इसमें योगदान रहता है कि अगर आप ओवरवेट हो चुके हैं या फैट बहुत ज़्यादा है तो वेट लॉस और डायबिटीज़ कैसे कनेक्टेड है? क्योंकि हम ओबेसिटी में भी बहुत आगे निकल गए हैं दुनिया के अंदर, तो ये भी एक डायबिटीज़ के साथ ही आती हुई इशू है, अलग है थोड़ी, कैसे वर्क करती है?
डायबिटीज़ जो है वो बीमारियों का समूह है। जितनी मोटी कमर उतनी छोटी उम्र। The longer the belt the shorter the life.
<laughs>
मतलब आप इसको सीधा अंदाज़ा लगा लीजिए, अगर हमारे शरीर में एक किलो वजन बढ़ता है तो हमारे ब्लड को 12 किलोमीटर, 12 लगभग 12 किलोमीटर एक्स्ट्रा चलना पड़ता है। इतना ज़्यादा लोड पड़ता है हमारे हार्ट के ऊपर।
ओहो।
तो ओवरवेट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि खाने पीने को कंट्रोल किया जाए। खाने को, खाने का तरीका नंबर वन तरीका है कंट्रोल करने का, खाने को चबा चबा के लेना है, खाने को पीना है, बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में लेना है, फिर वो खाना जो है वो अंदर जाए। उससे क्या बेनिफिट होता है, जब हम खाने को खाने को पीना है आपने, खाने को खाना खाना नहीं है, खाने को पीना पीना है, बिल्कुल आराम से च्यू करेंगे खाने को, फिर वो पानी में सला, खाने में सलाइवा मिलेगा, फिर वो अंदर जाए। उससे क्या होता है, वो पेस्ट बन के जब जाते हैं तो इंटेस्टाइन पे जोर नहीं पड़ता। दूसरा क्या होता है, जब वो खाना हमारे सलाइवा में मिल के जाता है वो डाइजेस्ट भी प्रॉपर होता है।
राइट।
दूसरा, जिन लोगों का वेट लॉस है उन लोगों को ये ध्यान रखना है कि जो बीच बीच में मंचिंग करते रहते हैं ना, वो मंचिंग जो है बंद करनी है। तीसरा जो है वो खाने पीने का समय निर्धारण करना है। आपने इंटरमिटेंट फास्टिंग का कॉन्सेप्ट सुना है, हमने वही कॉन्सेप्ट बताया, नौ से छः की आप विंडो बना लो, उसी समय आप खाना खाएंगे तो उससे भी जो है वो वेट लॉस काफ़ी हद तक उसमें हेल्प मिलेगी। चौथा, व्यायाम का रूटीन बनाना। एक व्यायाम होता है हम मस्क मसल्स के लिए जो करते हैं, वेट लिफ्टिंग करते हैं, जिम जाते हैं। दूसरा व्यायाम होता है योग जो करते हैं। अब योग जो है वो हमारे हमारे जो मसल्स कर रहे हैं, जिम जा रहे हैं, वो मसल्स के लिए बहुत अच्छा है, वो मसल्स हमारा मसल मास गेन होता है। लेकिन जब हम योग करते हैं तो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को भी स्टिमुलेट करता है, बहत्तर हज़ार हज़ार नाड़ियों को भी स्टिमुलेट करता है। तो योग का भी बहुत ज़रूरी है, हम उसको डेली बेसिस में करें। ये सब चीज़ें अगर हमने कर ली तो मुझे लगता है बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। साथ में नमक को बंद करना है और चीनी को बंद करना है वेट लॉस के लिए भी। ये छः सात चीज़ें कर ली तो पहले दिन से ही वेट लॉस होना शुरू हो जाएगा, पहले दिन से, डे वन से वेट लॉस होगा अगर ये सारी चीज़ें हमने फॉलो कर ली।
सो ट्रू।
और ये घर बैठ के कोई भी फॉलो कर सकता है। छः सात चीज़ें जो बताई हैं, छः सात चीज़ें फॉलो करके वेट लॉस होगा ही होगा।
एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहूँगा before we move to rapid fire कि आजकल mental health इशू बहुत ज़्यादा है। मेरा पूरा वर्क mental health के अराउंड रहता है, बट हम उसके जो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट हैं उस पर काम करते हैं। सो, Ayurveda में ऐसा क्या क्या ऑप्शन है जिसके ज़रिए mental health को अच्छा किया जा सकता है, जैसे स्ट्रेस, सैडनेस, डिप्रेशन, इन सब स्थितियों को क्योर किया जा सके या प्रिवेंट किया जा सके?
अगर आप कुछ बताएं तो।
बहुत कॉमन होता जा रहा है आजकल डिप्रेशन, पार्किंसंस, एंजाइटी, अल्जाइमर्स, ये सारी जो मेंटल रिलेटेड प्रॉब्लम्स है ना, इन सबको बहुत अच्छे से Ayurveda में पूरा इसके बारे में बताया गया। लेकिन सबसे पहले मैं कॉमन जनरल चीज़ से शुरू करना चाहूँगा जो सभी लोग फॉलो करें। जितने लोग ये आपका podcast देख रहे हैं वो ये सब चीज़ें फॉलो करेंगे तो mental health के इशू नहीं आएंगे उनको।
जी।
सबसे पहले उठ के भगवान का शुक्रिया करना है, शुक्राना करना है, डेली बेसिस पे करना है। भगवान ने मुझे क्या दिया ये नहीं सोचना। अगर ये सोचना भी है तो मैं सभी लोगों को आपके ज़रिए बताना चाहूँगा कि अगले दिन की सुबह ढाई लाख लोगों ने नहीं देखी, तो आप उनमें से है जो अगले दिन की सुबह देख रहे हैं। आपके हाथ में स्मार्टफोन है क्योंकि आप हमारी वीडियो देख पा रहे हैं। आपको आज का खाना मिला, दुनिया की लगभग तीस से चालीस परसेंट आबादी को हो सकता है खाना ना मिला, तो भगवान का शुक्राना करना बहुत ज़रूरी है। अब इस शुक्रिया, भगवान का शुक्राना करने से होता क्या है कि जब हम ये करते हैं ना तो हमारा ध्यान चला जाता है कि मेरे, मैंने क्या खो दिया उससे चला जाता है और हमारे, मेरे पास क्या है उस पर आ जाता है। तो हमारी मेंटल स्थिति जो है वो ऑटोमेटिकली अलाइनमेंट होना शुरू हो जाती है। जो ये करेंगे उनको कभी भी पार्किंसन नहीं होगा, अल्जाइमर नहीं होगा, उनको ब्रेन से रिलेटेड डिप्रेशन नहीं होगा, कोई समस्या नहीं होगी अगर ये अच्छे से फॉलो करेंगे तो।
और नींद को इम्प्रूव करने के लिए भी कुछ है? आपने, हमने थोड़ी देर पहले बात की थी, स्लीप आपकी फिजिकल बॉडी को भी इम्पैक्ट करती है और स्लीप आपके मेंटल मूड्स को भी इम्पैक्ट करती है, तो स्लीप इम्प्रूव करने के लिए कुछ ऑप्शन है Ayurveda में?
जी बिल्कुल, नींद अच्छी आनी बहुत ज़रूरी है। हमारी सर्केडियन रिदम ठीक होनी चाहिए, सोने उठने का समय बिल्कुल ठीक होना चाहिए। बहुत से लोग जो है ना उसको पूरा परिवर्तित कर चुके हैं, दिन में जो है वो सो रहे हैं और रात में जो है वो काम कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस तरीके का, जिनका रूटीन रहता है, प्रॉपर रूटीन इस तरीके का रहता है जिनका। तो बहुत ज़रूरी है उन सभी लोगों को जिनको टाइम से नींद नहीं आती वो शिरोधारा करा ले।
शिरोधारा।
शिरोधारा एक आयुर्वेदिक पंचकर्म चिकित्सा है जो नींद में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। नियर बाय आपके कोई भी पंचकर्मा सेंटर हो वहाँ से करा लीजिए, नहीं तो हमारे पूरे इंडिया में पंद्रह से ज़्यादा आयुर्वेदिक क्लिनिक और हॉस्पिटल है, वहाँ से करा सकते हैं, नहीं तो अपने नियर बाय किसी भी पंचकर्मा सेंटर से करा सकते हैं। शिरोधारा कराने से आपको नींद भी अच्छी आएगी, आपके गुड हार्मोन्स भी रिलीज होंगे और स्ट्रेस जो है वो भी नहीं होगा।
काफ़ी मज़ा आया पुनीत जी, बड़ी ही डेप्थ में आपने आंसर दिए। I think बहुत सारे मिथ और क्वेश्चंस और कन्फ्यूजन्स होंगे जो लोगों के इससे दूर होंगे और कई नए टिप्स लोगों को मिलेंगे जो बहुत ही आ, बारीक है और I think हर कोई व्यक्ति इसे अप्लाई कर सकता है। So now we will move to the rapid fire. So let's go for the rapid fire.
So let's begin the rapid fire. Stress relief के लिए आपका फेवरेट आयुर्वेदिक हर्ब कौन सा है?
स्ट्रेस रिलीव करना है तो सबसे बढ़िया हर्ब है ब्राह्मी। ब्राह्मी को आप सेवन कर सकते हैं शंख पुष्पी के साथ। ये दोनों का अगर आप लेते हैं तो स्ट्रेस जो है वो बहुत अच्छे से कंट्रोल्ड रहेगा। ब्राह्मी और शंख पुष्पी जो है ये आयुर्वेदिक रूप से, नेचुरल रूप से एंटी डिप्रेसेंट का काम भी करेगी, साथ साथ मेंटल शक्ति को भी बढ़ाएगी।
एक ऐसी आयुर्वेदिक हैबिट जो हर किसी को डेली अडॉप्ट करनी चाहिए।
सभी लोगों को सुबह उठते ही पानी का सेवन करना है, बिना कुछ खाए पिए, बिना ब्रश के यूज़ करे, बिना टूथपेस्ट के पानी का सेवन करना है। जो हमारी थूक है वो पानी के साथ अंदर जाए, ऐसे सेवन करना है पानी का। और साथ में वो किस पोजीशन में करना है ये भी बहुत ज़रूरी है। हमें करना है मल आसन में बैठ के पानी का सेवन करना है, उखड़ू बैठ के पानी पीना है। दो ग्लास पानी का सेवन करेंगे अगर उखड़ू बैठ के सुबह सुबह, तो उससे हमारे शरीर की जो गंदगी है वो भी सारी निकलेगी और पेट भी जल्दी साफ होगा। पानी को लेकिन दो ग्लास इकट्ठे नहीं पीना है, पानी को एक बारी में सौ से डेढ़ सौ एम एल पीना है। थोड़ा सा गैप देना है। हमारी किडनी एक मिनट में सौ एम एल पानी छान रही है, नब्बे एम एल छान रही है, तो थोड़ा सा गैप देना, उसके बाद थोड़ा और पीना है। ऐसे करके अगर आप मल आसन में बैठ के पानी पियेंगे तो पेट भी साफ होगा और बीमारियां भी, बीमारियों से भी बच के रहेंगे।
ब्यूटीफुल, एक नया आपने बता दिया पानी पीने का। मॉर्निंग या इवनिंग meditation के लिए बेस्ट टाइम क्या है?
डेफिनेटली मॉर्निंग बेस्ट टाइम है, क्योंकि मॉर्निंग में सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है। हमारे जो आसपास जो वातावरण है वो भी बिल्कुल बढ़िया रहता है। दिन का समय होता है, सूरज भी होता है उस समय, तो मुझे लगता है सबसे बढ़िया टाइम है सूर्य के प्रकाश के समय जो है वो meditation किया जाए, जिससे पूरा दिन जो है आपका वो अच्छा जाए। ये उसी प्रकार से है जिस प्रकार से कुल्हाड़ी को शार्प किया जाता है। meditation का वही रोल है हमारे पूरे दिन के लिए। सुबह meditation कर लिया तो पूरा दिन जो है वो अच्छा जाएगा, डिसीजन मेकिंग पूरा दिन अच्छी होगी।
Ayurveda के बारे में एक मिथ जो आप तोड़ना चाहेंगे।
Ayurveda जो है वो स्लो काम करता है। मैं जितने भी podcast में जाता हूँ सभी लोग मेरे से यही कहते हैं कि Ayurveda स्लो काम करता है। स्लो काम करता है ये बहुत बड़ा मिथ है। सबसे बड़ी बात है कि Ayurveda जो है वो बीमारी को जड़ से ठीक कर रहा है। Ayurveda आपको उसी फॉर्म में ला रहा है जब आप बीमार नहीं थे, जब आप जैसे थे तब आपको वैसे ही ला रहा है। आपकी बीमारी को बढ़ा नहीं रहा, ना मेंटेन कर रहा है, सिम्टम्स को नहीं दबा रहा Ayurveda. Ayurveda जो है वो बीमारी को जड़ से ठीक करने में विश्वास रखता है। होलिस्टिक अप्रोच है। हमारी psychology फिजियोलॉजी कंट्रोल करती है।
जो हम अगर हमारे खुश होंगे तो हमारी बॉडी में भी वैसी आपको एनर्जी दिखेगी, अगर हम सैड मूड में होते हैं तो बॉडी में भी वैसी एनर्जी दिखती है। तो बहुत ज़रूरी है कि हम होलिस्टिक अप्रोच की तरफ आएँ, Ayurveda की तरफ आएँ।
क्या दिन में खाना खाने के बाद सोना ठीक है?
दिन में खाना खाने के बाद सिर्फ एक ही चीज़ ठीक है, वो है वज्रासन। दिन में खाना खाने के बाद और हमें कुछ नहीं करना है, उसके बाद आप रेगुलर जो आप करना चाहें वो कर सकते हैं, लेकिन वज्रासन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। खाना खाने के बाद उसको कीजिए, आपका खाना भी डाइजेस्ट होगा और बीमारियां भी बहुत सारी नहीं होंगी।
चाय और कॉफ़ी क्या पीना करेक्ट है? पीना चाहिए?
दोनों जहर हैं, आप दोनों में से कोई भी जहर लीजिए, दोनों एक बराबर हैं। चाय कॉफ़ी दोनों हमारे शरीर के लिए, हमारे वातावरण के लिए, हमारे देश के लिए नहीं बनी है। चाय और कॉफ़ी जो है ये ठंडे प्रांतों के लिए बनी है, वहाँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती हो, जहाँ पे टेम्परेचर माइनस में जाता हो, वहाँ पे उनको चाय कॉफ़ी की ज़रूरत पड़ती है, हार्ट रेट बढ़ाने के लिए, पल्स रेट बढ़ाने के लिए।
जी।
लेकिन हमारे को चाय कॉफ़ी नहीं चाहिए। चाय में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमारे शरीर के लिए अच्छा हो, चाहे पत्ती हो, चाहे चीनी हो, चाहे उसमें दूध में मिला के दूध भी बेकार हो जाता है, किसी काम का नहीं रहता। <laughs> और कॉफ़ी जो है वो हमारे एकदम से उसमें कैफीन होता है, कैफीन जो होता है वो हमारे शरीर की उसको ज़रूरत नहीं है। ये दोनों चीज़ों से जितना बच के रहेंगे उतना स्वस्थ रहेंगे। चाय कॉफ़ी को त्याग देना है, उसकी जगह पे गर्म पानी को पीना है। चाय कॉफ़ी की तरह सिप सिप।
ग्रीन टी जैसे लोग लेते हैं, even that is bad.
Green tea भी ले सकते हैं, लेमन टी ले सकते हैं, हर्बल टी ले सकते हैं, और साथ में अगर कुछ ना मिले तो गर्म पानी को गुनगुना करके लेंगे। एक तो वो चाय की तलब को मिटाएगा, दूसरा चाय की गंदगी को भी बाहर निकालेगा शरीर से।
शुगर की जगह क्या हनी को यूज़ किया जा सकता है? कई लोग कहते हैं
करना चाहिए। शुगर बिल्कुल नुकसान देती है। शुगर का मतलब मैं यहाँ समझ रहा हूँ white process, ultra process sugar जो है वो हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसान देती है।
white process sugar.
उसकी जगह पे हनी का प्रयोग कर सकते हैं अगर वो आपको शुद्ध मिलती है। साथ में देसी खांड का प्रयोग कर सकते हैं, गुड़ का उपयोग कर सकते हैं। ये चीज़ें जो हैं वो शरीर के लिए अमृत हैं। पहले चीनी का कोई यूज़ नहीं करता था भारत में, चीनी तब आई जब अंग्रेज़ आए, पहले कोई लेता नहीं था, फ्री में बांटी गई, फ्री में हम कुछ भी ले लेते हैं। फ्री में बांटने के बाद लोगों को उसकी आदत पड़ गई, तो हम अपने गुड़, शक्कर और, और ये खांड छोड़कर हम चीनी पर आ गए। चीनी हमारे शरीर के लिए जहर है, उसको त्यागना ज़रूरी है। और साथ में इतने सारे ऑप्शंस हैं। चीनी एक अल्ट्रा प्रोसेस फॉर्म से बनती है, गुड़ और शक्कर जो सिंपल फॉर्म से बनता है, तो ये हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, चीनी को त्यागना है।
कोल्ड या बुखार के लिए क्या आयुर्वेदिक रेमेडी सबसे बेस्ट है?
कोल्ड या बुखार हो ही ना, मैं उसी का आपको अभी बता रहा हूँ कि आपने क्या करना है। मैंने पिछले दस सालों से कोई बुखार की दवाई नहीं खाई है। मुझे कोरोना हो गया था फर्स्ट वेव के अंदर, जब शायद पूरे स्टार्टिंग में किसी को भी नहीं था, क्योंकि वो इस तरीके से हो रहा था, लेकिन तीन दिन में वो रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आ गई थी। मैंने सिर्फ एक ही प्रोसेस करा था। आज जिसको भी बुखार होता है उसको पहले दो दिन पता चल जाता है मुझे बुखार होने वाला है, क्योंकि उसको बॉडी एक होना शुरू हो जाता है, प्रोड्रोमल सिम्टम्स आने लग जाते हैं, कल मुझे बुखार होगा, परसों मुझे बुखार होगा, इस तरीके से पता चल जाता है। उस समय में जिसको लग रहा बुखार होने वाला, लंघन करेंगे। लंघन होता है उपवास करेंगे, व्रत करेंगे, उस समय कुछ नहीं खाएंगे। अगर हमने उस समय कुछ नहीं खाया तो हमारे शरीर में बुखार नहीं आएगा। बुखार आने के बाद नहीं करना, ये बुखार आने से पहले की प्रक्रिया है। प्रोड्रोमल सिम्टम्स यानी कि बुखार आएगा ही नहीं। कोल्ड लग रहा है, हो रहा है तो थोड़े टाइम उपवास करो, व्रत करो, लंघन करो, कोल्ड जो है वो जड़ से ठीक होगा बिना दवाई के, बिल्कुल ठीक होगा।
खाना छोड़ देने से।
जितने भी आप देखोगे, आप जितने भी आसपास हमारे जानवर हैं वो कोई केमिकल की दवाइयाँ नहीं खा रहे, वो सिर्फ आप देखोगे ना बीमार होगा ना कुत्ता भी, उसको आप कुछ दोगे ना खाने के लिए वो कुछ नहीं खाएगा।
और पानी,
उसको पता है, वो किसी कॉलेज में नहीं गया, किसी स्कूल में नहीं गया कि मुझे इस समय नहीं खाना, मेरी शरीर जो है वो नहीं मांग रहा है इस समय।
राइट। और पानी का सेवन कैसे होगा बुखार के दौरान या उससे पहले?
पानी आप पी सकते हैं, पानी आप जैसे आपको लगता है डिहाइड्रेशन नहीं होनी चाहिए बुखार में, पानी का प्रॉपर सेवन करना ज़रूरी है। बुखार में सबसे ज़्यादा खतरनाक क्या होता है, पानी का कम सेवन करना। डिहाइड्रेशन नहीं होनी चाहिए बुखार के समय में, वो हमें बहुत अच्छे से ध्यान रखना है उसका।
घी का यूज़ क्या Ayurveda में प्रिस्क्राइब्ड है? कई लोग घी को नेगेटिव बोलते हैं, कई लोग पॉजिटिव बोलते हैं। Ayurveda का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है घी को लेके, घी का इस्तेमाल?
घी जो है वो हमारे शरीर के लिए अमृत बताया गया है, गाय का घी, देसी गाय का घी। अब गाय की भी वैरायटी हो गई, अब जर्सी गाय है, भैंस का घी है, जो भी है, लेकिन देसी गाय का घी हमारे शरीर के लिए अमृत है। जर्सी गाय का घी अमृत नहीं है। हमारे जठराग्नि को बढ़ाता है, हमारे शरीर में तरावट करता है। जवानी में खा लिया तो बुढ़ापे में हड्डियाँ ठीक रहेंगी, इतनी ज़्यादा ताकतवर है देसी गाय का घी। अगर वो लेते हैं उससे बढ़िया हमारे शरीर के लिए कोई औषधि नहीं है। आपको अपने आहार को ही औषधि बनाना है। हमें ढाई इंच की जीवा के कारण अपने हमने अपने आहार को जहर बना लिया। अब अपने इस जीवा का मोह त्याग कर अपने शरीर और स्वास्थ्य के लिए हमें आहार को ही औषधि बनाना।
क्या फास्टिंग Ayurveda का हिस्सा है? व्रत रखने की जो रिचुअल्स होती हैं, is it part of Ayurveda?
Ayurveda में फास्टिंग यानी कि लंघन, इसका बहुत अच्छे से वर्णन किया गया। आप भी देखोगे ना, जितने भी हमारी संस्कृति है उसमें भी हर चीज़ को फास्ट के साथ जोड़ दिया गया।
अच्छा,
चाहे वो नवरात्रे का फास्ट हो, चाहे वो एकादशी का फास्ट हो, चाहे वो कोई भी फास्ट हो, लेकिन सब चीज़ों से हमारे फास्ट को जोड़ने से क्या हुआ, उसकी रिलीजन से जोड़ने से उसकी वाइड स्प्रेड एक्सेप्टेंस हो जाती है, बहुत सारे लोग उसे मानने लग जाते हैं। लेकिन भगवान को हमारे भूखे रहने से कुछ नहीं मिल रहा, ना उसको कोई फ़ायदा हो रहा है।
सही बात है।
उसके फ़ायदा किसको हो रहा है भूखे रहने से? हमारे अंदर जो भगवान बैठा है उसको फ़ायदा हो रहा है। सामवेद के अनुसार हम सब में भगवान का अंश है। ये फास्टिंग हमारे शरीर के लिए अच्छी है, शरीर के लिए क्यों अच्छी है? क्योंकि चार से चौबीस घंटे समय लग रहा है खाने को डाइजेस्ट होने में। अब हमने जब चौबीस घंटे खाना नहीं खाया, एक दिन का फास्ट रखा, तो उस समय हमारे जीआईटी को आराम मिला, हमारे पूरी बॉडी में आराम मिला। एक कॉन्सेप्ट है जो रिसेंटली स्टडी हुई, ऑटोफेजी जिसको कहते हैं। ऑटोफेजी में क्या होता है, अगर 24 घंटे हम खाना नहीं खाते हैं तो उस 24 घंटे में हमारे जो शरीर है, उस शरीर, जो शरीर के अंदर जो सेल्स हैं उसके अंदर लाइसोसोम्स होते हैं। वो लाइसोसोम्स जो होते हैं वो हमारे बैड सेल्स को खाने लग जाते हैं, बीमारी वाले सेल्स को खाने लग जाते हैं, इवन कैंसर सेल्स को भी ये लाइसोसोम्स खाते हैं। लेकिन इनको काम करने से कौन रोकता है? हम खुद रोकते हैं। हम बारी बारी खाना जो देते रहते हैं इसको, वो लाइसोसोम्स को काम नहीं करने देते, सेल्स को काम नहीं करने देते, ऑटोफेजी नहीं हो पाती। इतना पावरफुल है, हमारे शरीर की गंदगी को निकालता है। अगर हम खाली पेट रहते हैं, हमारे शरीर के सेल्स जो होते हैं वही गंदे सेल्स को, ख़राब सेल्स को, बीमारी वाले सेल्स को खाने लग जाते हैं। इतना पावरफुल है फास्टिंग। सभी लोगों को फास्टिंग करनी चाहिए। इसको आप ये समझ के चलिए कि आप रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं तो उस तरीके से तो बेनिफिट मिलेगा ही रिलीजन में, लेकिन आपके शरीर में ये बहुत अच्छा अंतर लाने वाला है।
आयुर्वेदिक स्किन केयर रूटीन्स पर आपका क्या विचार है?
आयुर्वेदिक स्किन केयर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग। जितने भी लोग दुनिया भर के केमिकल शरीर पर लगाते रहते हैं ना, मैं कहता हूँ आप उसकी जगह पे मुल्तानी मिट्टी लगा के देखो, दो पाँच रुपए की आएगी, लेकिन ग्लो जो देगी ना आपको वो सारे केमिकल से ज़्यादा देगी। शेव करते हैं ना जो लोग, वो शेव करने के बजाय ना उसको शेविंग क्रीम के बजाय दूध या दही से कर लो, फेस पे भी ग्लो आएगा और शेव भी बहुत चिकनी बनेगी। ये एक आजमाया हुआ तरीका है। मैंने बहुत लंबे समय से शेविंग क्रीम का यूज़ नहीं किया है, दूध से मैं शेव करता हूँ और बहुत बढ़िया चिकनी शेव होती है।
<laughs> ब्यूटीफुल। और before we end, last question, sinus के इश्यूज बहुत लोगों के अंदर आजकल देखे गए हैं, तो Ayurveda में साइनस के इशू को डील करने के लिए क्या उपाय है?
षड बिंदु तेल होता है, वो आप दोनों नॉस्ट्रिल में दिन में दो बार डाल लो। थोड़ा सा तीखा होता है, तेज होता है, लेकिन साइनस में ये रामबाण तरीका है साइनस को ठीक करने का। और साथ में नियर बाय किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से मिलके आप वहाँ पे इलाज भी करा सकते हैं। पंचकर्मा में भी बहुत अच्छी तरीके हैं साइनस को ट्रीट करने के, वो पंचकर्म थेरेपी थेरेपी का भी आप इस पर फ़ायदा ले सकते
सो पंचकर्म थेरेपी अपने सेंटर्स कहाँ कहाँ पे अगर आप बता सकें, so that people can connect where we have our centres.
हैं। Delhi, Gurgaon, Noida, Bangalore, Mumbai, Patna, Lucknow और साथ साथ जयपुर में भी सारी जगहों पे हमारे सेंटर्स हैं और काफ़ी सारी नई जगहों पे हमारे सेंटर्स ओपन भी होने वाले हैं, नई नई जगहों पे आने वाले हैं। उसके साथ साथ टेली मेडिसिन भी है, कोई भी निःशुल्क परामर्श भी लेना चाहता है तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हमारे डॉक्टर से बात कर सकते हैं, टेलीफोन पे भी बात कर सकते हैं, घर बैठे हुए।
टेलीफोन पे डायरेक्टली कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल, telemedicine भी है।
So I think we'll give the numbers in the description box. So if you have any query, you can dial that number and you can contact them.